आज की एक खुशखबरी, Rajasthan अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी कि रीट की तैयारी करने वाले जो भी अभ्यर्थी होंगे उनके लिए है, क्योंकि आप देखते हैं कि रीट की एग्ज़ाम जो होता है इसकी आप लोग बड़े इंतज़ार रहता है, आप लोगों को बड़ी प्रतीक्षा रहती है आप लोगों को कि कब एग्ज़ाम हो आपका, कब फॉर्म भरे जाएंगे। तो अभी नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है, तो आप लोग इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लीजिए और जिसे भी फॉर्म भरना है वो फॉर्म भर दीजिए। और क्या रहता है कि जब फॉर्म भरने लगते हैं तो आपका मन पढ़ाई में और अच्छे से लगने लगता है। और एक बात और बता दूं आपको, जब भी किसी एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आता है या आप लोगों को उसके बारे में जानकारी इकट्ठी करनी होती है तो आप लोग क्या करिए कि उसकी मेन ऑफिशियल साइट पर जाया करिएगा, वहाँ सही जानकारी मिलेगी आप लोगों को और सबसे पहले वहीं अपडेट की जाती है। बाकी आप देखते हैं ना कि कई साइटें रहती हैं, उन पर बाद में ही अपडेट किया जाएगा। जैसे आपको upsc के बारे में जानना है तो upsc की मेन साइट पर जाइए, uppcs के बारे में जानना है तो uppcs की ऑफिशियल साइट पर जाइए, Rajasthan पीसीएस के बारे में जानना है तो उसकी ऑफिशियल साइट पर जाइए। ठीक है, सभी जानकारी वहाँ मिल जाती है। तो Rajasthan अध्यापक पात्रता परीक्षा, जिसे आप लोग रीट के नाम से जानते हैं, 2022, ये आपका नोटिफिकेशन 11 अप्रैल को जारी किया गया है। Rajasthan माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा Rajasthan अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट 2022 के लिए आवेदन प्रक्रिया 18 अप्रैल से प्रारंभ होगी और ये 18 मई तक आवेदन किए जाएंगे। यानी कि कहने का मतलब है कि जो लिंक है आपकी फॉर्म भरने की, ये 18 अप्रैल को एक्टिवेट हो जाएगी, एक्टिव हो जाएगी और आप लोग 18 अप्रैल से फॉर्म डाल पाएंगे। और आप लोग क्या करिएगा कि जल्दी से जल्दी फॉर्म डाल दिया करिएगा, लास्ट तारीख के अंत में मत सोचा करिए कि हम लास्ट में डाल देंगे। कई बार आप देखते हैं कि साइट बिजी हो जाती है और फिर आपका फॉर्म भी नहीं भर पाता है, तो भर दिया करिए जल्दी। तो ये 18 अप्रैल 2022 से शुरू होगा और 18 मई 2022 तक चलेगा। और ये परीक्षा आपकी जुलाई माह में निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर आयोजित होगी और जुलाई महीने में इसका एडमिट कार्ड आ जाएगा, एग्जाम डेट आ जाएगी आगे चल के। तो आप लोग तैयारी करते रहिए। अब यह परीक्षा सिर्फ पात्रता परीक्षा है, आप सभी जानते हैं, और रीट 2022 के उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के परीक्षा प्रमाण पत्र की पात्रता आजीवन रहेगी। अब इस पर आप देखिए कोई समय सीमा नहीं है कि 5 साल के लिए रहेगी, ये आपकी आजीवन रहेगी। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और फिर आप देखते हैं शिक्षक भर्ती निकलती है ना, तो उस पेपर को देने की पात्रता रखने लगते हैं आप लोग। रीट की समन्वयक और Rajasthan माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की सचिव श्रीमती मेघना चौधरी ने बताया है कि रीट 2021 के लेवल द्वितीय के आवेदकों को रीट 2022 के लेवल द्वितीय के आवेदन के लिए कोई शुल्क देनी होगी, कोई फीस उन्हें नहीं देनी होगी।
श्रीमती चौधरी ने बताया कि यह परीक्षा 23 जुलाई शनिवार और 24 जुलाई रविवार को आयोजित की जानी प्रस्तावित की गई है और परंतु विश्वसनीय परीक्षा केंद्रों की उपलब्धता के दृष्टिगत परीक्षा का आयोजन 24 जुलाई से आगे की तिथियों को भी रखा जा सकता है। तो एक तरह से आप देखिए कि क्लियर नहीं है, अगर कोई प्रॉब्लम आई, कोई समस्या आई तो इस डेट को बढ़ाया जा सकता है। तो आप लोग तैयारी करते रहिए, लेकिन फॉर्म भर जाते हैं तो आप सभी जानते हैं कि आपकी परीक्षा होना तय होती है। Rajasthan अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट 2022 के लिए परीक्षा आवेदन पत्र वेबसाइट, इस पर आप जाएंगे तो rageduboard और .rajasthan.government.in पर जाकर आप लोग जारी होने वाले लिंक रीट राज 2022 पर निर्धारित तिथियां तक ऑनलाइन भर सकेंगे। और आप लोग ये तो घर में भी भर लेते हैं अपने, अगर आपके पास सुविधा है इंटरनेट की, लैपटॉप की, तो आप लोग आसानी से भर लेते हैं। और नहीं अगर आपको आता है तो आप लोग कहीं भी ऑनलाइन जाइए, ऑनलाइन वाले के पास वो भर देगा। आवेदन हेतु अनुदेश व प्रपत्र उक्त वेबसाइट पर उपलब्ध कराए जाएंगे और ऑनलाइन के अतिरिक्त किसी भी प्रकार से किया गया आवेदन स्वीकार नहीं होगा। तो एक बात हमेशा याद रखिए कि ऑनलाइन ही आवेदन करना होगा। आवेदन अपनी पात्रता के अनुरूप परीक्षा शुल्क निर्धारित बैंकों के माध्यम से चालान, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग और ई मित्र से जमा करा सकेंगे। वैसे तो आप डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग से जमा हो जाती है। ऑनलाइन आवेदन पत्र हेतु शैक्षणिक अर्हता, पात्रता मापदंड, परीक्षा शुल्क और परीक्षा का विस्तृत पाठ्यक्रम, परीक्षा का स्वरूप, प्रक्रिया और आयोजन तथा अन्य शर्तों सहित विस्तृत दिशा निर्देश उपयुक्त वेबसाइट पर उपलब्ध हैं। तो आप लोग इस वेबसाइट पर आप जाइए, इसके बारे में जो भी जानकारी चाहिए आपको सब कुछ मिल जाएगी आप लोगों को। एक बार Rajasthan को देख लीजिए, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब तक मध्य प्रदेश में छत्तीसगढ़ शामिल था, क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर था Rajasthan, पहले नंबर पर मध्य प्रदेश आता था। लेकिन आप सभी को मालूम होगा कि मध्य प्रदेश अलग कर दिया जाता है, मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ नया राज्य बना दिया जाता है और अब मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर आ गया और आपका Rajasthan पहले नंबर पर क्षेत्रफल में, और इसकी राजधानी जयपुर है। और आप देखेंगे अगर इसकी हम लोग बात करें तो सीमा आपकी मध्य प्रदेश से भी लग रही, गुजरात से भी लग रही है, उत्तर प्रदेश से भी लग रही है, आप देखेंगे हरियाणा से भी लग रही है, पंजाब से भी लग रही है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे पाकिस्तान से लग रही है। और आप देखेंगे इसे बनाया गया था 30 मार्च 1949 को स्थापना हुई थी। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में आपको 200 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं। तो ये सामान्य जानकारी है, हो सकता है कि इनमें से एक आध क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछ ले। चलिए, तो आप लोग पढ़ते रहिए और मेहनत करते रहिए, फॉर्म टाइम से डाल दीजिएगा, ठीक है।